आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ ठेले वाले जो बाज़ार में लगाते हैं ना भाप के पोहे, बस वही ठेले वाले भाप के पोहे बनाएँगे। और मैं जिस जिस टिप्स से आपको बताऊँ ना कि क्या क्या टिप्स यूज़ करते हैं वो, और बिल्कुल बाज़ार जैसे बनेंगे। और बच्चे तो बहुत ही पसंद करते हैं ये भाप के पोहे, और इनमें तेल भी नहीं रहता है। आज मैं बिल्कुल ठेले वाले स्टाइल में एक एक दानेदार भाप के पोहे बना के दिखाऊँगी। इस ट्रिक से बनाएँगे तो गारंटी देती हूँ आपके भी घर में, और चाहे कोई सा भी poha हो, आप भाप के पोहे बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले तो हम।
आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Renu the kitchen channel पे। अगर आप सभी को ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उसके लिए ले लिया है मैंने poha. तो ये देखिए, ये छलनी में मैंने इसको अच्छे से पोहे को छान लिया था और साफ़ कर लिया था। अब नीचे रख लिए मैंने एक बड़ी सी परात। अब क्यों रखी है वो मैं बताती हूँ आपको। तो सबसे पहली टिप हमारी ये है, यहाँ चलनी के नीचे परात रखनी है और हमें डालना है पानी। पानी अच्छे ऐसा डालना है कि poha हमारे डूब जाएँ और अच्छे से इसको वॉश कर लेंगे ऐसे। और फिर बस हमें एक सेकंड के लिए पोहे को इसमें पानी में डले रहने देना है और फिर इसको उठा लेना है हमें पानी में से, मतलब बाहर कर लेना है ऐसे। बस एक सेकंड के लिए हमें पानी में डले रहने देना है। और फिर एक सेकंड बाद देखिए ये कितना एक एक हो गया, एक एक दानादार आपको भी दिख रहा होगा, एक एक खिला खिला। तो कोई सा भी poha होगा ना, आप किसी भी पोहे से भाप के पोहे बना सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि पतला होना चाहिए कि मोटा होना चाहिए। तो यहाँ पे एक मैंने थाली ले ली है बड़ी सी, उस पर हम ऑयल ग्रीस कर लेंगे। तो यहाँ पे अच्छे से थाली में हम ऑयल को ग्रीस कर लेंगे। अब यहाँ बड़ा सा पतीला ले लिया है मैंने स्टीम करने के लिए और पानी अच्छे से गर्म हो गया है। अब जो ये पोहे थे हम एक प्लेट में फैला लेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक एक पोहे अलग ही दिख रहे हैं, एक एक खिले खिले पोहे। अब हमें क्या करना है, इसमें डालना है नमक। नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। फिर इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच शुगर। क्यों, भाप के पोहे में शक्कर ज़रूर डलती है, तभी वो भाप के पोहे में जो स्वाद आता है ना, बहुत ही बढ़िया लगता है। तो यहाँ शक्कर डालने के बाद हम इन तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे पहले हाथ से। और मिक्स करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, एक बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों जब मैंने ये पोहे बनाए अपने घर पे, तो बाज़ार के पोहे तो सब भूल ही गए ठेले वाले के। अब जो मैंने पतीले में पानी गर्म करने रख दिया था, अच्छा सा बॉयल आ गया, अच्छा गर्म हो गया, उस पर मैं थाली रख दी है और इसको अच्छे से हम पकने देंगे, स्टीम करेंगे और बीच बीच में चलाते भी रहेंगे। देखिए तो यहाँ पे अच्छे से स्टीम हो गए हैं poha. अब यहाँ बढ़िया से हम लगाएंगे इसमें तड़का। तो तड़के के लिए मैंने ऑयल ले लिया है, ऑयल गर्म हो गया है तो बारीक वाली सरसों और कड़ी पत्ते और यहाँ हरी मिर्ची लंबी लंबी स्लाइसों में काट के इसमें बढ़िया सा तड़का लगाएँगे। तो अब यहाँ मैं लगा रही हूँ तड़का। आप चाहें तो बिना तड़के के भी बना सकते हैं, बिना तेल के, बिना तड़के के भी ये काफ़ी टेस्टी लगेंगे। लेकिन यहाँ तड़के से क्या है, इसका स्वाद और इसके देखने में काफ़ी बढ़िया लगेंगे। ये बाज़ार से भी लाख गुना आपको घर पे अच्छे बन बन के रेडी हो जाएँगे। तो यहाँ तड़का इस पर डाल दिया है और अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे poha को। यहाँ देखिए अच्छे से मिला लेंगे, जिससे ये हमारा तड़का, राई, कड़ी पत्ता जो भी हमने डाला है इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएगा। अब यहाँ पे हम सर्व करते हैं गर्मा गर्म भाप के पोहे। तो जब आप बाज़ार में जाते हैं तो दस रुपए के या बीस रुपए के पोहे लेते हैं तो वो कितने से देते हैं? थोड़े से, उससे पेट में कुछ होता भी नहीं है। तो यहाँ आप डाल दूँगी पीनट्स, ये मैंने अच्छे से रोस्ट कर ली थी। और फिर बारीक कटे हुए टमाटर डाल देंगे ऊपर से, बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे बढ़िया सी, और फिर हरा धनिया आ जाएगा इसमें बढ़िया सा बारीक कटा हुआ। फिर इसमें डालेंगे नींबू निचोड़ के। तो ये सब तो बाज़ार वाले भी पोहे नहीं, पोहे में नहीं देंगे। और बढ़िया सा इसमें डाल देंगे सेव, या आप कुछ भी अपनी जो भी नमकीन आपको पसंद हो वो डाल सकते हैं, या मैंने सेव डाल दिए हैं बारीक वाले। अब ये गर्मा गर्म भाप के पोहे रेडी हैं, बिल्कुल बाज़ार ट्रिक से और बाज़ार से भी बहुत ही बढ़िया बने हैं। हमारे बच्चों ने घर में खाए तो बाज़ार के तो पोहे भूल ही गए, उन्होंने कहा मम्मी अब यही पोहे बनाना। Thank you दोस्तों, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.